करेंगे कि जो हमारा Marker making है वह होता क्या है ठीक है कटिंग से पहले हम देखेंगे कि हमारा जो Marker है वो क्या होता है क्या यह start करते हैं अब Marker is a diagram of a precise arrangement of pattern pieces for size of a specific style that are to be cut from in one spread इसमें क्या चीज बोली गई है कि जो आपका Marker है आपका Marker एक specific style के एक size के लिए एक pattern के टुकडो की एक precise arrangement का एक क्या है diagram है इसमें क्या चीज बोली गई है कि जो आपका Marker है आपका एक Marker एक specific style के size के एक pattern जो आपके pattern के जो pieces है pattern के pieces का एक क्या है precise arrangement का एक diagram है आपका Marker एक diagram है किस चीज का जो आपके precise arrangement के जो pattern के pieces है specific style में specific style के size में उनका यह क्या है यह एक diagram है जिसको spread किया जाता है काटने के लिए गिसको क्या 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 जाता है इसको spread क्या जाता है काटने के लिए तो यहाँ पर क्या चीज बताए गई है कि A Marker Is a Diagram एक Marker जो है वो एक diagram है ओफ पर क्रिसाइस arrangement आपके एक precise arrangement का एक precise arrangement of pattern piece of pattern pieces for size, एक pattern piece, आपके जो pattern piece है, जो आपके pattern के टुकडो का एक precise arrangement है, वो भी किसमें आपके एक diagram में, तो इसमें यही चीज बोली गई है, कि जो आपका marker है, वो एक precise, आपका जो marker है, वो एक specific style है, एक specific style का एक size है, size का आपके क्या है, यह एक pattern piece है, जो कि आपके किसमें है, एक precise arrangement में इसको diagram किया गया है, जिसे हम क्या बोलते हैं, हम इसको spread करते हैं, काटने से पहले, आपका एक standard जो pattern तयार होता है, marker उसको क्या करता है, उसको बनाता है, ठीक है, इसके बाद हम बात करेगे कि आपकी जो marker making होती है, marker making क्या होती है, अब हम बात करते हैं कि what is marker making, जो आपकी marker making है, वो क्या होती है, marker making is the process of determining a most efficient layout of pattern pieces for a style, fabric and distribution of size, इसमें क्या बोलागा है, कि जो आपका marker है, आपका marker बनाना एक style को, आपका marker making क्या है, आपका marker making एक style को, एक fabric को, एक उसके size को, क्या करता है, यह आपका determine करता है, determining करने के लिए क्या करता है, pattern के जो pieces है, pattern के pieces का सबसे, जो आपका sufficient, जो आपका layout है, यह उसको निर्धारित करता है, यह उसको determine करता है, उसको क्या करता है, यह determined करता है, ठीक है, डिटर्माइन करने की यह क्या है एक प्रोसीज है तो इसमें क्या चीज बोली गई है कि जो आपका मार्कर है आपका मार्कर मेकिंग एक स्टाइल एक फैब्रिक एक स्टाइल का जो आपका डिस्ट्रिबूशन है डिस्ट्रिबूशन के लिए पैटन के जो पीसिस है पैटन के पीसिस का सबसे आप बोल सकते हो यह सबसे इफिसेंट ले आउट है जो निधारित किया जाता है जो डिटर्माइन किया जाता है आपके प्रोसेस के लिए इसमें आगे क्या बोला गया है कि फैक्ट्री फैक्ट् जिन फैक्टिरियों में आप बोल सकते हो जिन अपर्ल इंडस्ट्री में CAD सिस्टम नहीं है ठीक है वहाँ पर यह जो process है यह कैसे किया जाता है यह जो आपका process है वहाँ पर यह manually किया जाता है यह आपका हाथ से किया जाता है इसके बाद बात करिए गई है In manual marker making To make an effective marker One need, time, skill and concentration इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि एक कुसल marker making के लिए Manual marker making में क्या चाहिए उसको समय चाहिए उसके अंदर skill होनी चाहिए और उसके अंदर concentration होनी चाहिए तब ही क्या हो सकते है तब ही हमें एक आवश्यक आपको एक efficient आप बोल सकते हो आपको एक efficient जो है pattern परियाप्त होगा अगर एक बाद बताईए अगर कोई इंसान अगर manually pattern बना रहा है तो क्या होगा कि अगर कोई भी इंसान manually pattern बना रहा है तो क्या चीज़ होगी उसके पास time होना चाहिए उसके पास pattern बनाने की skill होनी चाहिए तीसरा उसके पास concentration होनी चाहिए तब ही वो एक efficient जो आपका pattern वो तयार कर सकता है इसमें क्या बोला गया है कि आज कल जो आपका marker बनाने का जो काम है यह जादतर CAD सिस्टम द्वारा किया जाता है जो आपको एक accuracy देता है और यह क्या करता है जो आपके variable है यह उनको जा करता है उनको control करता है जो आपके variable जो बढ़ जाते हैं उनको बढ़ने को क्या करता है यह control करता है और marker बनाने में जो आवश्यक time जो लगता है जो requirement लगती है आपके time की वो भी यह क्या होती है कम हो जाती तो इसमें यही चीज़ बताए गई है जो आपका marker making यह दो तरही के सिख्या जाता है एक आपका manually और दूसरा आपका CAD से ठीक है अगर आप marker जो आप pattern बनाते हो अगर आप यह चीज़ हाँ से बनाओगे तो आपको ज़्यादा time लगेगा अगर करोगे तो वो चीज़ आपके लिए hard पड़ती है क्योंकि आप grading जो करते हो each and every point पे की जाती है तो इसमें आपको time भी ज़्यादा लगता है आपको इसमें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है लेकिन अगर यही सारी चीज़ आप CAD से करोगे तो क्या होगा कि जो आपका time है तीक है आपका time भी कम लगेगा और आपकी जो accuracy है वो भी जादा होगी तीक है और इसमें क्या होता है कि आपका time की बचात होती है और आपका जो काम है वो अच्छे से निमटता है और सबसे ज़्यादा आज कल जो आपकी apparel industry है उसमें सबसे ज़ादा जो यूज किया जाता है वो आपका CAD सिस्टम यूज किया जाता है आपके marker making के लिए तो इसमें यही चीज बताई गई है कि आपके जो marker making में CAD जो है सबसे ज़ादा इस्तमाल किया जाता है हमारे apparel manufacturing में हमारी factories में जिससे क्या होता है कि हमारा जो labor का जो काम है उसमें भी हम लोगों को मदद मिलती है तो ये था हमारा कि हमारा marker क्या होता है और marker making क्या होती है ठीक है इसकर है वो कित्ते type से वो marking करता है इसमें सबसे पहले दिया हुआ है आपका open marker ठीक है इसमें क्या दिया हुआ है आपका सबसे पहले open marker इसमें क्या बोला है marker made with full pattern pieces जो हमारा जो marker है वो क्या बनाता है वो पूरे pattern के टुकडो से अपना जो marker है वो बनाता है अगर जो हमारे open marker होते है उसमें क्या बना जाते है उसमें marker बनाता है with full pattern pieces वो full pattern pieces बनाता है open marker में ठीक है इसके बाद हम बात करते है second close marker जो closed marker है उसमें क्या होता है marker made with half garment part pieces for lay along the fold of the tube bracket में tubular knit इसमें क्या चीज बोली गई है कि जो आपके close marker है उसमें किस तरीके से वो बनाता है इसमें tube के जो आपका tube के जैसे मतलब आप बोल सकते हो कि जो आपके tabular knit मतलब जो आपके tube के जो आपके कपड़े होते है ठीक है उनके साथ क्या करते हो आप उसको फैला देते हो फैलाने के लिए आप क्या करते हो आपका जो half garment है आपका half garment का जो part है उसके टुकडे को बनाते हो इसमें ये चीज बोली गई है कि close marker में क्या करते है जैसे आपको इस figure में दिखाया गया है आपका जो fabric है उसको on fold करते है और उस पे सिफ आपका जो pattern है वो क्या करते है सिफ उसका half fold करके उसको रखे और तब उसको हम बनाते है आपका सिफ half garment को ही रखके उसको बनाया जाता है तो ये था आपका close ended close ended में क्या करते है आपका half garment जो होता है उसको रखके बनाते है लेकिन जो आपका open marker है उसमें क्या करते है उसमें full pattern piece को रखके बनाया जाता है ठीक है ये इन दोनों में difference है जो आपका open marker है उसमें आपका full pattern piece को बनाया जाता है लेकिन जो आपका close marker है उसमें सिर्फ आपका जो half इसमें लिखागा है ना कि marker made with half garment garment part pieces for the lay along the fold of the tube वो क्या करता है उसको fold कर कि आपका जो tubular जो आपकी जो knit है उसको fold करता है ठीक है उसका सिर्फ क्या करता है आपका अगर front body टीक है उसको बनाना है तो वो क्या करेगा उसको half fold करेगा आपके जो garment है उसको half fold करेगा उसके बाद वो उसको बनाता है ठीक है तो जो आपका close marker उसमें यही चीज़ बताए गया है कि यह आपका half garment part जो इते pieces को उनको बनाता है लेकिन जो आपका ऑपन मारकर है उसमें क्या करते है उसमें फूल पैटरन पीचिस को बनाया जाता है अब हम बात करते है कि आपका voudra कर लिकिंग कितने टाइप से करी जाती है आपकी जो लिक मेकिंग है यह आप दो तरीके से आप इसको कर सकते हो सबसे पहले है यह आपकी manually produce कि आप इसको manually produce कर सकते हो आप इसको हात रसक्ताम की जा सकती है दूसरी आपकी computerized marker making CAD के थुरू ठीक है आप लोग दो टैप से पहला आप इसको हाथ अपने आप कर सकते हो manually ठीक है दूसरा आप इसको computerized कर सकते हो आप इसको CAD की help से आप marking जो है वो कर सकते हो इसके बाद हम बात करते हैं marker making की कि आपका marker making होता गया है ठीक है इसमें हमारे कुछ point है जिसको हम यहाँ पर discuss करते हैं सबसे पहला point है हमारा create on marker paper or directly on fabric ply इसमें बोला गया है कि जो आपका manually करते हो ठीक है इसमें marker क्या करता है वो सबसे पहले जो marking करता है या तो वो paper पे करता है या फिर वो सीधा उसको जो fabric की जो ply होती है इसमें क्या चीज बोला गया है कि जो marker है या तो वो अपना काम directly किस पे करता है paper पे करता है marker paper पे ठीक है या फिर वो क्या करता है वो जो fabric की जो आपकी ply होती है वो direct उसमें बनाता है उसके बाद second point आपको का बोला हो गया है tracing by pencil और tailor's chalk इसमें क्या चीज बोली गए इसको क्या किया जाता है इसको pencil या फिर जो आपके tailor's chalk है उससे इसको क्या किया जाता है इसको trace किया जाता है थर्ड point है आपका time consuming आप लोग जानते हो अगर आप कोई भी काम हास्ट से करते हो as compared to आपके computer की तुलना में या फिर आपके machine की तुलना में तो आप क्या करोगे आपको time ज़्यादा लगेगा manually काम करने में time ज़्यादा लगता है as compared to अगर वही काम machine की तुलना machine से क्या जा रहा हो तो जो आपका manual marker है इसमें ये time consuming होता है इसमें आपका समय ज़्यादा लगता है इसके बाद है आपका fourth point subject to error जो काम आप हास्ट से करते हो उसमें गलती होने का जो संभावना होती हो थ जैसे pattern overlap होना, grain line, poor line definition, dimension of pieces ये आपके कुछ subject है जिन में error होने की जो संभावना है वो आपकी थोड़ी बढ़ जाती है जब आप काम हास्ट से करते हो उसके पाद है आपका fifth point accuracy depend on individual skill की आपकी जो accuracy है वो किस पर depend करते है individual की skill पर इसमें बोलगा है कि व्यक्ति के जो skill है उस पर निर्भड करती है उसकी accuracy जो accuracy है वो किस पर निर्भड करती है individual skill जो काम करने वाला है उसके skill पर हमारी जो accuracy है कि हमारा pattern सही बनेगा ये उस पर निर्भड करता है तो जो आपका manual marker जो है इसमें आपकी ये 5 point आते है कि या तो वो सीधा बनाता है paper पे या फिर वो directly किस पे करता है fabric की ply पे अपना create करता है marker फिर उसके बाद वो क्या करता है वो trace करता है pencil या फिर tailor joke की help से जिसमें उसको time भी लगता है और इसमें आपके error होने subject error होने की समभवने थोड़ी जाद होती है pattern overlap पे या फिर gray line पे poor line definition पे dimension of pieces पे accuracy किस पे depend करती है individual skill की जो काम करने वाला है उसकी individual skill पर हमारी जो accuracy है जिसको आप हिंदी में बोलतो सठीकता वो निर्भर करती है इसके बाद आता है हमारा computerized marker इससे पहले जो हमने बढ़ा था वो था हमारा manual method जो आप हास से करते हो अब आता है आपका computerized marker जो आप computer की help से करते हो जो आप CAD की दुआरा करते हो सबसे पहला point है इसमें accurate कि जो आप computer की help से जो बनाते हो वो accurate होते है ठीक है उसमें गलती होने की जो संभावने में होते है वो बहुत कम होती है second point है आपका shortest response time कि सबसे कम परतिकिरिया समय कि इसमें जो आपका time जो लगता है वो कम लगता है as compared to अगर आप वो चीज हास से करोगे हास से करने में और machine से करने में भहुत अंतर होता है जो कम आप machine से करते हो वो कम आपका जल्दी होता है as compared to जो कम आप हास से कर रहे हो उसके ऐद है third point आपका direct और digitalized इस ये आपका direct है और digital है ठीक है इसके बाद है आपका fourth point manipulate image to determine best utilization, no overlapping or no omission इसमें क्या बोला गया है कि आप इसको manipulate कर सकते हो image को best utilization की उसमें आपका ना तो इसमें overlap होता और ना ही इसमें आपकी कोई भी गलती होती तो इसमें यही चीज़ बताई गई है कि इसको आप सबसे जादा आप इसको क्या कर सकते हो इसको utilize कर सकते हो आप इसकी जो image है मतलब आप इसको best utilize कर सकते हो आपकी जो image है आप इसमें किसी भी तरीके से आप इसको modify कर सकते हो आप इसमें changes ला सकते हो इसको manipulate कर सकते हो ठीक है बिना किसी overlapping और बिना किसी omission मतलब बिना किसी आप इसके चूप के इसको आसानी से आप इसमें changes कर सकते हो जो अगर आप उस चीज को computer पे कर रहे हो उसके बाद है आपका next point parameter style size etc for marker or enter into the computer computer इसमें क्या चीज़ बोली गई रहते हैं कि इसमें marker के लिए parameter जो हते हैं इसमें marker के लिए आपके computer में पहले से ही आपका जो style 患 साइज आपको आपका जल्दी से होता है पहले से ही जो computer होता है उसमें आपका जो style है आपका pattern का style आपकी स्रक्राइब उसमें बहुत सारी चीजी आपके patterns related उसमें पहले ही fix होती है ठीक है उसके बाद आपका next है can be printed, recall और modify इसमें बोला गया है कि इसको print, recall और आप इसको modify इसको किया जा सकता है हम इसको असानी से print करके देख सकते हैं, इसको recall करके देख सकते हैं, इसको modify करके देख सकते हैं इसके बाद है हमारा last point criteria can be set by technical, can be used to determine fabric requirement जो हमारा criteria है, वो हम किसके दुआरा set करते हैं, उसको हम technical के दुआरा हम उसको set करते हैं और इसमें क्या बता है, कि ये कपड़े की आफसकता को निर्धारित करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है जो हम criteria जो set करते हैं, वो किसके लिए set करते हैं, ये हमारे कपड़े की जो आफसकता होती है उसको determine करने के लिए हम इसको क्या करते हैं, हम इसको set करते हैं ठीक है यह तहां हमारा computerized marker कि हमारा CAD के दुआरा हम किस तरीके से अपना जो marking है वो करते है अब हम बात करते हैं कि जो हमारा marking marker mode है अब तक हमने क्या पढ़ा हमने पढ़ा कि हमारा marker क्या होता है marker making क्या होती है आप marker making जो है वो किते type से कर सकते हो आप उसको दो type से कर सकते हो आप उसको manually कर सकते हो या फिर आप उसको cat get through कर सकते हो अब हम पढ़ेगे कि marker mode जो आपके आपको को इसको करने के कितने तरीके है सबसे पहला जो मोड है हमारा वो है nap slash one slash way nap one way ठीक है यह हमारा सबसे पहला method इसमें क्या बताएगा है the nap slash one slash way marker abbreviation n o w हम इसको nap one way को हम क्या बोल सकते है n o w भी बोल सकते है is made with every pattern place with the down direction of the pattern in the same direction, इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि pattern के जितने pattern के जो down direction के साथ जो आपका pattern है आप उसको क्या करते हो pattern को आप down direction के साथ एक ही direction में रखे जाते हैं आपको जितने भी आपके pattern है आपको जितने भी pattern आपको एक साथ बनाने आप उनको क्या करते हो आप उनको down direction में एक साथ उनको रखते हो जैसे कि आपको यहाँ पे इस जो आपकी images में दिखाया भी हुआ है कि आपके जितने भी pattern है उनको क्या क्या हुआ है उनको down direction में एक साथ रखा गया है ठीक है यह है आपका सबसे पहला point कि जो आपका nap one way जो method है आप इसको nowb तो जो हमारा ये nap one way जो mode है इसको हम क्या बोल सकते हैं इसको हम nowb बोल सकते हैं और इसमें क्या बताएगा है कि हमारे जितने भी pattern है हम उनको क्या करते हैं हम इनको down direction में एक साथ रखते हैं आपकी जो down direction है आप उनको उसी direction में एक साथ इसको रखते हो और आपके जो जितने भी आपके pattern है और उनको तब फिर बनाते हो ठीक है आपका ये first point में यही चीज बोली गई है कि आपके जितने भी pattern है आप उनको क्या करते हो एक साथ आप उनको same direction में डाउन डिरेक्शन में आप उनको रखते हो, उसके बाद आपका second point है, this mode is necessary for fabric that are asymmetric, इसमें क्या बोलगा है कि आपके जितने भी आपके pattern है, ठीक है, ये आपका जो mode है, ये आपका किन कपड़ों पे किया जाता है, इसको करने की जो आफसकता होती है, जो necessity होते है, ये हमेशा आपका जितने भी आपके asymmetric जो fabric होते है, ये आपका mode उन पे किया जाता है, आपके asymmetric fabric के लिए आपका मेशा nap one way जो आपका mode है, आपका वो इस्तमाल किया जाता है, ठीक है, this made is necessary for fabric that are asymmetric, जितने भी आपके asymmetric fabric है, उस पे आपको किस mode की जो रुद पढ़ती है, आपको इस nap one way, या फिर आप बोल सकते हो, जो आपका mode है, आप उसको apply करते हो, उसके बाद आपका third point है, all pattern are placed on green, and in the down direction, which is usually toward the left edges, starting point where the legend is written, इसमें क्या बोल गाया है, कि आपके जितने भी आपके pattern है, आप उनको क्या करते हो, आप उनको green line पर रखते हो, और उसको down direction में रखे जाते हो, आपकी जितने भी pattern है, आप उनको क्या करते हो, आप उनको green line पर रखते हो, जो आपकी green line है, आप उनको उसको down direction में रखते हो, जो आम तोर पर क्या किया जाता है, या आपका आम तोर पर या आपके जो left edges है, जो आपके बाए किनारे की और ह होता है ठीक है यह आपके फैब्रिक में किस साइड होते है यह आपके फैब्रिक में जो आपका लेफ्ट एजी से उस साइड यह रखे जाते है ठीक है इसके बाद बोला गया आपका last point इसमें क्या बोलागा है कि जो आपका वन वे मारकर जो है यह आपका हाइस्ट क्वालिटी या आपका आप बोल सकते हो सबसे हाइस्ट गुनवत्ता वाला आपका मोड है लेकिन एक मारकर के लिए तीन नप जो डायकर से कम उसको इनके बारे में पता होना चाहिए इसमें क्या चीज बोली गई है कि जो आपका nap one way जो है यह आपका सबसे जादा highest quality वाला यह marker है ठीक है लेकिन जो आपका जो marker है उसके लिए तीन nap दिसाओ जो आपकी direction है direction में कम से कम उसको efficient होना चाहिए उसको यह चीज आहनी चाहिए ठीक है यह था आपका one way nap one way जो मोड़ वो क्या होता है इसमें आपकी जित्ते भी pattern आप उनको क्या करते हो आप उनको down direction में रखते हो और यह आपका किस पे apply किया जाता है यह आपका asymmetric fabric पे apply किया जाता है ठीक ह इसके बाद हम पढ़ेगे nap either way अब हमें start करते है अपना nap either way ठीक है यह आपका second mode है आपका marking करने का इसमें सबसे पहला point है the nap slash either slash way marker abbreviated n e w nap either way को हमकी उसमें भी बोल सकते हो आप इसको n e w के नाम से भी बोल सकते हो is made where there is no restriction of which way the pattern are oriented इसमें क्या चीज बोला गया है कि जो आपका nap either way जो है आप इसको आप इसको वहाँ पे बना सकते हो जहाँ pattern आप किसी भी direction में आप रखो इसके लिए आपका कोई restriction नहीं है कि आप अपने जो आपका pattern है आप अपने pattern को किसी भी direction में आप इसको रख सकते हो इसमें आपका कोई restriction नहीं होती आपके उपर कोई भी परतीबंद नहीं लगाया जाता आप अपने pattern को किसी भी direction में आप इसको रख सकते हो जैसे कि आपके इस figure में आपको दिखाया गया है कि आपका जो pattern है वो आपका किसी भी direction में देखी आपका रखा हुआ है आप इसको up direction में रखो या फिर आप इसको down direction में रखो आपका जो pattern है उसको हर एक direction में क्या किया है दिखाया गया है ठीक है इसके बाद है हमारा second point the pattern way जो आपका pattern है, आपका pattern जो है उसको हर direction में इसमें दिखाया गया, जैसे आप देख सकते हो, arrow की help से, जो आपकी image है, उसमें दिखाया गया, कि आपके pattern अप direction में भी रखे वे और उनको down direction में भी रखा वा गया, तो इसमें यही चीज बोली गई है, कि जो आपका nap either way है, आप space में कोई restriction नहीं होती, कोई परती बन नहीं होता, आप इसको किसी भी way में आपके जो pattern आप उनको oriented कर सकते हो, आप उनको रख सकते हो, ठीक है, इसके बादे है हमारा second point, the pattern may be oriented either down or up, place, wherever they fit first, only marking, marking, और only marking, sure that the pattern are on green, इसमें क्या चीज बोली गई है, कि आप अपने pattern को, या तो आप नीचे रख सकते हो, या फिर आप उसको उपर की side रख सकते हो, ठीक है, आप इसको किसी भी तरीके से, आप इसको क्या कर सकते हो, आप इसको oriented कर सकते हो, आप इसको रख सकते हो, जहां मतलब जहां पर भी आपके ये जो pattern है, वो अच्छी तरीके से fit होते है, आप इसको fit के according, आप इसको कही पर भी आप इसको adjust कर सकते हो, केवल आपको ये चीज शोर करने ही पड़ती है, कि जो आपके pattern है, वो आपके own grain पर हो, ठीक है, आपका जो nap either way, जो आपका mode है, आप इ इसको किसी भी direction में आप इसको रख सकते हो, आप इसको up direction में रख सकते हो, आप इसको down direction में रख सकते हो, ठीक है, आप इसको कही पर भी आप इसको oriented कर सकते हो, आपके इसमें कोई भी restriction नहीं होती, बस आपको ये चीज मेंशन करनी चाहिए, ये चीज ध्यार में रखनी चा most efficient mode getting the highest fabric utilization जो हमारा nap either way जो marker है यह आम तोर पर यह सबसे जादा यह सबसे अधिक आपका efficient mode है जो आपका एक highest fabric का use करने में उसका utilize करने में क्या करता है यह आपके को मदद करता है ठीक है जो आपका यह जो either nap either way जो है आपका NEW यह आपका सबसे जादा आप बोल सकते हो सबसे most आपका मतलब आप बोल सकते हो यह सबसे जादा most efficient mode है सबसे अधिक कुशल यह आपका mode है जो आपकी highest fabric utilization में आपकी मदद करता है इसके बाद जो हमारा third point है हम उसको discuss करेगे इसके बाद आता है यह हमारा third mode last mode कि जो हमारा marker mode है उसमें सबसे last mode है आपका nap slash up and down ठीक है यह हमारा सबसे last mode ठीक है इसमें क्या बताया गया है सबसे पहला point है आपका the nap slash up slash down mode marker abbreviated N U D इसको किस नाम से आप इसको बुला सकते हो N U D के नाम से is more efficient than the nap one way marker but not as efficient as the nap either way marker इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि जो है आपका nap up and down marker जो है आप इसको किस नाम से बुला सकते हो आप इसको N U D के नाम से भी आप इसको बुला सकते हो आपका nap one way marker की तुलना में यह बहुत ज्यादा अधिक यह कोशल होता है यह आपका nap one way के उसमें यह क्या बताएगा है यह आपका ज्यादा efficient होता है ठीक है यह nap one way marker की तुलना में यह अधिक efficient है लेकिन nap either way marker जितना यह कोशल नहीं है उसके जितना यह efficient नहीं है इसमें यह चीज बताए गई है कि यह आपका जो nap up and down जो है यह आपका nap one way से तो ज़्यादा efficient है लेकिन आपके nap either way से ज़्यादा efficient नहीं है इसकी जो पहली line है आपका उसमें यही चीज बताए गई है कि जो आपका nap up and down जो आपका marker है यह आपका nap one way से तो efficient है उससे तो कुशल है लेकिन आपका nap either way से ज़्यादा efficient नहीं है उससे ज़्यादा कुशल यह नहीं है इसके बाद करते हैं आपके second point की in order to get a better fit between the pattern, alternating size of pattern are oriented in opposite direction इसमें क्या चीज बोली गई है कि यह आपके pattern के बीच एक better fit होने के लिए pattern के जो आपके जो यह आप बोल सकते हो जो आपके pattern के alternative जो आपके size है size के जो आपके pattern है उनको किस दिसा में रखा जाता है उनको आप opposite direction में रखते हो एक अच्छे fit के लिए ठीक है इसमें यही चीज बोली गई है कि in order to get a better fit between the pattern अगर आप इसको pattern को एक better fit में अगर आप देखना चाहते हो तो आपको इसको किस तरीके से रखना चाहिए alternating size of pattern are oriented in opposite size जो भी आपके जो यह pattern जो आपके alternative size के है उनको आप एक opposite direction में आप उनको क्या करते हो औरेंट करते हो उनको आप रखते हो तब ही आपको pattern के बीच में क्या मिलता है एक better एक अच्छा आपको उनके बीच में क्या मिलता है एक better fit जो है आपको इसमें देखने के लिए मिलता है आपके pattern के बीच में ठीक है जैसे कि आपके इसमें pattern में दिखाया गया है कि इनको कि nap up and down जो आपका mode है इसमें क्या करते है आपके जो pattern होते है इनको क्या करते है इनको एक दूसरे के opposite direction में इनको रखा जाता है जिससे आपके pattern के बीच में क्या देखना को मिले एक better fit आपको देखने के लिए मिले ठीक है और इसमें ये चीज क्या चीज बताए गई थी कि जो आपका nap one and down जो marker है इसको आप बोल सकतो NUD के नाम से और ये क्या इसमें क्या चीज बताए गई है कि ये आपके nap one marker से ये ज़्यादा efficient होता है लेकिन आपके nap either way से ये कम efficient होता है ठीक है ये आपका इसमें बताए गई अब हम बात करते हैं इसके last point की this method is yield modetric good fabric utilization and good quality इसमें ये चीज बताए गई है कि ये है जो आपका method है ये मध्या रूप से अच्छे कपड़े के use के लिए जो आपका एक good fabric utilization के लिए या फिर आप बोल सकते हो एक good quality के लिए ये बनाया जाता है ये method आपका किसके लिए बनाया जाता है जिससे ये method आपका सबसे ज़्यादा जो use किया जाता है ये जो आपके मध्या रूप से जो आपके good fabric जो आप utilize करते हो उसके लिए ये बनाया जाता है आपके अच्छे कपड़े के उप्योग के लिए या फिर आप बोल सकते हैं आपके जो अच्छी जो गुनवत्ता वाली जो आपके कपड़े होते हैं उनको बनाने के लिए इस मैथड का यूज किया जाता है तो यह थे आपके तीन मैथड मोड की आपका जो मारकर मोड है वो कित्ते का होता है यह आपके थ्री टाइप का होता है आपका इसमें सबसे पहले है आपका नैप वन वे मोड दूसर surprised है आपका आईदर वे मोड और ठर अब अब काण तो हमने इसमें पढ़ा कि आपके तीन मोड होते हैं ठीक है जिसमें आपका first one में आप down direction में रखते हो ठीक है second वाले में आप क्या करते हो आप इसको या तो आप इसको ऊपर किस direction में रख सकते हो या आप इसको नीचे की direction में रख सकते हो जिस तरीके से आपका जो pattern है वो दिरेक्षिन में रखते है कि अधे हमारे बीच में लोगों क्या देखने को मिलते है पटर फिट अस्टा बॉझ सकते हो देखने को वहे इसमें